हाई आज हम बनाएंगे अमरांथस लीउस के पत्ते इसके लिए यहाँ पर मैंने हाफ कप दाल हाफ एन अवर के लिए सोग करके रखा है वन कप पानी में अब इसमें हम हाफ टेबल स्पून सी साल्ट या आइडिन साल्ट कुछ भी दाल देंगे छोटा नीम के साइज जितना इमलेड दालेंगे छे से साथ लस्ट दालेंगे दो मीडियम साइज ओनियन डालेंगे तीन से चार हरी मिर्ट दालेंगे और दो मीडियम साइज टमाटर डाल देंगे वन टेबल स्पून ओईल और लास्ट में हमारे अमरांतर स्लीव्स यह फिर तोटा कूरा जो तिलिगू में हम बोलते हैं मैं यहां पर पाच कप भाजी ले रही हूं अमरांतर स्पत्ते हाफ कप के लिए आप वन इस्टू टू रेशियो में ले सकते हैं क्योंकि भाजी पकने के बाद हाफ बन जाता है इसको हम तीन सीटी पह का लेंके एक सीटी बढ़े आज पहे बाकिकी confined दो सीटी छोटे आज पर अब हम Kadar teste कर लेंगे आप बगार के लिए 1 टेबल स्पून ओइल करंग कीजिए इसमें आप 1 टेबल स्पून जीरा, माल डाया, माल चना दाल, पीली दाल, माल फटेबल स्पवन उरद दाल, 2 से 3 सुखे लाल मिक्च और चोड़े री पत्ते दाले यहाँ पर मेरे पास प्यास की पत्ती है आपको पसंदे तो आप प्यास काटकर भी डाल सकते हैं क्योंकि हमने गलाते बहुत प्यास दाला था इसलिए मैलेंज दाल रही है अब इसमें साथ से आख पुछले हुए फ्रेश लस्न दालेंगे वन फॉर टेबल स्पून हिंग दालेंगे और इसको वन मिनिट के लिए पका लेंगे अब लास्क में खुरियांड डालेंगे और हम अभी प्लिम को बंद कर लेंगे अभी ये बगार को हम दाल में डाल देंगे और अच्छे से मिला लेंगे अभी ये गरम है इसलिए अगर आपको थोड़ा नमकमेट अगर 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 आपको पानी कम लगे तो थोड़ा पानी डालेंगे या फिर आपका पानी ज्यादा हो गया तो इसको दो मिनिट के लिए स्टाउपर फिर से रख लीजिए टेस्ट कीजिए बहुत ही